Namskar dosto, Asardar Nushkhe के स्पेशल एपिसोड में आप सबका एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में मैं बात करने जा रहा हूं कपूर के बारे में। दोस्तों, जैसा कि हम जानते हैं कि जब भी कपूर की बात होती है तो हम सबके दिमाग में एक ही बात आती है, वह है पूजा पाठ। तो दोस्तों, सिर्फ पूजा पाठ के बारे में ही मैं इस वीडियो में बात नहीं करूंगा। यह सत्य है कि कपूर का उपयोग जो होता है हवन और विशेषकर अर्चना पूजा के लिए किया जाता है, लेकिन इसके साथ ही कपूर अनेक तरह से शरीर को लाभ पहुंचा सकता है, जिसके बारे में आज हम लोग इस वीडियो में जानेंगे। दोस्तों, ये शरीर में ऊर्जा का संचार करता है, साथ ही साथ शरीर को संक्रमण से बचाकर स्वास्थ्य की रक्षा भी करता है। आयुर्वेद के दृष्टिकोण से अगर देखते हैं तो कपूर का तेल का इस्तेमाल बहुत हद तक किया जाता है। तो दोस्तों, इस वीडियो को देखते रहिए। इस वीडियो में मैं इसी के बारे में डिटेल में बात करूंगा और मैं बताऊंगा कि कपूर से आपको किस किस तरह से आप उसका फायदा उठा सकते हैं। और साथ ही अगर अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस वीडियो के नीचे रेड बटन पर क्लिक करके या इस बटन पर क्लिक करके चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि चैनल सब्सक्राइब करेंगे तो इस तरह के तमाम वीडियो आपके इनबॉक्स में मिलेगा और आप जो है हमारे द्वारा दिए जाने वाले हर एक ट्रिक से अपडेट रह सकते हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं कपूर के यानी camphor के लाभकारी गुणों के बारे में बात करना शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं अपने घर की। दोस्तों, जैसा कि कपूर पूजा स्थल को पवित्र और शुद्ध करने के लिए पूजा स्थल में ऊर्जा का ईश्वरीय शक्ति का संचार करने के लिए किया जाता है, वैसे ही यह शरीर में ऊर्जा भरकर शरीर को ताजगी का आभास भी कराता है। कपूर से शरीर को ताजा और स्वस्थ रखने के लिए आप कुछ छोटी गोलियों को एक कटोरे में डालकर कुछ घंटों के लिए या कुछ दिनों के लिए छोड़ दें। इससे जो है आपको इस तरह की फायदा हो जाएगा। दोस्तों, ध्यान रहे कि आप कटोरे को बंद कमरे में ही रखें, क्योंकि इस तरह कपूर को रखने से कपूर की सुगंध फैलने लगती है और इसका भी लाभ आपको मिलता ही है, क्योंकि कपूर की सुगंध से ना तो कपड़ों में फफूंद लगती है, ना ही कीड़े मकोड़े आते हैं। साथ ही आपके घर का जो वातावरण है वो शुद्ध होता है और यह जो होता है हवा से इस कीटाणुओं को भी दूर कर सकता है। दोस्तों, अगर बात कर लेते हैं कपूर के तेल की, तो हम घर में कपूर के तेल बना सकते हैं और इसका इस्तेमाल भी कर सकते हैं। दोस्तों, अब बात कर लेते हैं कि कपूर का तेल बनाते कैसे हैं। दोस्तों, इसके लिए सबसे पहले आपको एक कटोरा लेना है, उसमें कुछ मात्रा में नारियल का तेल निकाल लेना है। इसके बाद आप इसमें कुछ कपूर की गोलियां डालें और इसे कुछ देर के लिए मिलाएं। प्राप्त मिश्रण को ऐसे डिब्बे में बंद करें जिसमें ना हवा जाती हो और न पानी। इस तरह से आप डिब्बे को एक महीने तक ऐसे ही पड़े रहने दें और उसके बाद से आप जो है उसका इस्तेमाल कर सकते हैं और वह जो है तेल आपके बालों के लिए और साथ ही साथ आपकी स्किन के लिए बहुत जबरदस्त तरीके से फायदा कर सकता है।
दोस्तों, अब बात कर लेते हैं स्किन प्रोटेक्शन यानी त्वचा की रक्षा के लिए। दोस्तों, कपूर में अनेक ऐसे गुण होते हैं जो त्वचा को पूर्ण रूप से देखभाल करता है और साथ ही साथ अगर आपको पिंपल, कील मुहासे, दाग और फोड़े जैसी समस्या है तो इन समस्याओं को यह आसपास भी नहीं भटकने देगा, यानी कि इससे आपको मुक्ति दिला देगा। इसके लिए आपको प्रतिदिन इस, इसका तेल जो है अपने चेहरे पर लगाना होगा और इसका तेल सभी प्रकार के चर्म रोगों से भी निजात दिलाने में काफी हद तक सहायता करता है। इसके बाद सबसे बड़ी बात होती है हमारी बाल। दोस्तों, अगर बालों में आपके प्रॉब्लम है तो कपूर का जो तेल है वो सिर्फ त्वचा की ही रक्षा नहीं करता बल्कि बालों के लिए भी बहुत प्रभावकारी होता है। अगर किसी के बाल झड़े हुए हैं या झड़ रहे हैं तो ऐसे में आप जो है कपूर के तेल को किसी अन्य सुगंधित तेल के साथ मिलाकर बालों में लगाते हैं तो आपका जो बाल होगा उसके जड़ जो होंगे वो मजबूत हो जाएंगे और साथ ही साथ बाल के झड़ने की भी समस्या से आपको निजात मिल जाएगी। किंतु ध्यान रखें कि एक घंटे बाद जरूर धो लें। अगर आपकी एड़िया फट रही है तो ऐसे में भी कपूर जो होता है वो काफी हद तक फायदेमंद होता है। दोस्तों, जैसे कि हम देखते हैं कि सर्दियों के दिनों में एड़िया फट जाती हैं और उसमें दरार आ जाता है, तो दोस्तों इससे जो है असहनीय पीड़ा का आभास होता है और आप जो है बहुत परेशान हो जाते हैं। तो दोस्तों, अगर कपूर को एड़ियों पर लगाने से इन दरारों को ना सिर्फ भरा जा सकता है बल्कि एड़ियों को मुलायम भी बनाया जा सकता है। इसके साथ ही आप जो है थोड़ा गर्म पानी लें और उसमें कपूर की कुछ गोलियां डालें और कुछ देर बाद पैरों को इस पानी में रखें और इस तरीके से आप जो है इसे साफ करें और ऐसा अगर 10 से 15 दिन करते हैं तो इसका जो बेनिफिट है वह आपको मिल जाएगा। दोस्तों, अगर आपको घाव हुआ है, खेलते कूदते वक्त अगर आपके शरीर पर कहीं चोट लग जाता है, घाव लग जाता है और उसमें या कहीं से जल जाता है, तो ऐसे में भी अगर आप जो है कपूर का इस्तेमाल करते हैं तो यह बहुत कारगर होता है, क्योंकि यह किसी एंटीबायोटिक क्रीम या दवाई के इस्तेमाल करने से ज्यादा बेहतर होता है। दोस्तों, अगर आप इसका इस्तेमाल करते हैं तो शीघ्र आराम मिलेगा। आप कपूर की थोड़ी सी थोड़ी देर के लिए पानी में डाल दें और इसके बाद से उस स्थान पर लगाएं जहां पे घाव जला हुआ है। इससे ना सिर्फ आपको उससे आराम मिलेगा बल्कि आपका घाव जो है वह भी ठीक हो जाएगा। दोस्तों, इसके बाद बात करते हैं मानसिक स्वास्थ्य के लिए। दोस्तों, मानसिक स्वास्थ्य पाने के लिए आप जो है कपूर के पेड़ की छाल का इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों, इससे आपकी काम भावना में वृद्धि होगी और साथ ही साथ छाल में मौजूद तत्व आपके अनचाहे बैक्टीरिया और फंगस से भी निजात दिलाते हैं और कपूर का इस्तेमाल से डिप्रेशन भी दूर किया जा सकता है।
दोस्तों, अगर आपको पेट में दर्द हो रही है या किसी वायु के शिकार उत्पन्न हो गए हैं तो आप जो है उसमें कपूर का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके लिए आपको थोड़ा सा कपूर, अजवाइन और पुदीना के साथ मिलाना है। इस मिश्रण को एक शरबत में डालें और अच्छी तरह से मिलाएं। आप इसे का सेवन करें तो चंद ही घंटों में, चंद ही मिनटों में आपके पेट की जो समस्या है उससे दूरी हो जाएगी। दोस्तों, अगर आपको दस्त की समस्या हो रही है और शारीरिक रूप से कमजोरी हो, कमजोरी हो रही है तो ऐसे में अगर आप जो है इसका इस्तेमाल करते हैं तो इससे काफी बेनिफिट मिलेगा। दोस्तों, इससे तुरंत छुटकारा पाने के लिए आप जो है कपूर, अजवाइन को और पुदीने को पानी में डाल दें और उसे धूप में रख दें। बीच-बीच में आप इसे हिलाते रहें ताकि यह अच्छी तरह घुल जाए। अब आप इस घोल की कुछ बूंद को पानी में डालकर चीनी मिलाएं और इसका सेवन करें तो इससे दस्त में काफी हद तक आराम मिलेगा और आप जो है दस्त से भी बहुत जल्दी मुक्ति पा जाएंगे। तो दोस्तों, इस तरह की तमाम इंफॉर्मेशन आयुर्वेद में आपके लिए बहुत जरूरी होता है, क्योंकि दोस्तों ज्यादा दवा खाना भी हमारे लिए कभी-कभी प्रॉब्लम बना सकता है। तो ऐसे में अब हम सबके लिए, आप सबके लिए ये जरूरी हो जाता है कि हम आयुर्वेद के इन नुस्खों को जानें और इसका उपयोग करें तो इससे हमें बेहतर फायदा देखने को मिल सकता है। तो दोस्तों, कैसा लगा ये वीडियो, और अभी तक अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब करिए और अपने व्यूज को हमारे कमेंट बॉक्स में शेयर करिए और साथ ही साथ इसे लाइक और शेयर करें, जिससे कि आपको और आपके दोस्तों को भी इसका लाभ हो सके। तो बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए। जय हिंद, जय भारत।